ग्रहन अक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारे बताते हैं आपकी राशियों का हाल मित्रू सादर जैसी कृष्ण हमारे यूटूब चेनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ आचारिधर मिंद शास्त्री आज हम आपको बताने जा रहे हैं डैनिक राशीफल यह राशीफले 20 अगस्त 2024 भादरबद महा के कृष्ण पक्ष की प्रतिपदाती थी है इसी दिन से भादो महा का आरंब होगा धनिष्ठा नामक नक्षत्र होगा तथा कुम्ब राशी में चंदरमा विराजित रहेंगे दिशासूल के अगर हम बात करें तो उत्तर दिशा में होंगे इसलिए उत्तर दिशा की यात्रा करना नुकसान दायक सिद्ध होगा अगर किसी कारण वस उत्तर दिशा की यात्रा करना बहुत ज़्यादा आवश्यक हो तो गुड़ खा करके यात्रा का आरंब कर सकते हैं राहुकाल जो की दोपहर तीन बजे से लेके साड़े चार बजे तक रहेगा राहुकाल के दोरान कोई भी शुब या मांगलिक कारिक्रम आपको संपन नहीं करना चाहिए हलाकि राहुकाल का निर्ने आप अपने ख्षेत्र के पंचांग अथवा केलेंडर के नुसार कर सकते हैं जोकि राहुकाल कई छेत्रों में माना जाता है और कई छेत्रों में नहीं भी माना जाता है। ये पांच राशियां सबसे दिख भागिशाली रेने वाली है। जोकडिया रहेगा। शुबह नो मजे से लेकरके साठे दस बजे तक चर का चोकडिया। उसके बाद सुबह साड़े दस से दो पर बारा बज़े तक लाब का चोगडिया तथा दो पर बारा बज़े से लेकर के डेड़ बज़े तक अमरत का चोगडिया और दो पर बाद तीन बज़े से लेकर साड़े चार बज़े तक शुब का चोगडिया रहेगा इस दोरान ये लिए आप कोई भी शुब काम करेंगे मांगलिक कारी करेंगे, नया काम करेंगे तो आपको अधिक से अधिक फाइडेका से योगनिर मित हो सकता है अब हम आपको मेंस से ले करके मीन सभी बारा राशी वालों का देनिक राशी फिल बताने जा रहे है हमारे इस ग्यानवर्थक वीडियो को अंति तक देखेगा और देखने के बाद अधिक से अधिक लोगों को शेयर भी कर दीजिएगा तो चलिए सबसे पेरे बात करते हैं मेंस राशी की परिवार और फाइनेंस संबंदित कुछ महत्वपूर्ण सकरात्मक परिनामा के सामने आएंगे पिछले कुछ समय से चली आ रही उतल फुतल भरी जिंदगी से कुछ राहत मिलेगी योवा वर्ग अपने भविशे से संबंदित प्लानिंग करे समय उत्तम है पेसो के लेन देन में कुछ ब्रहम की इस्तिती रहेगी परन्तु आगे चल करके सब कुछ ठीक ठाक हो जाएगा किसी की बैद पर विश्वास करने से पहले उसे अच्छी प्रकार से जाच पड़ताल अवश्य करे अपने साथ काम करने वाले लोगों से रिस्तिदारों से या पड़ोसियों से आपको मधुर संबंद बना करके रखना चाहिए उपाई के रूप में घर से निकलते समय सोफ और मिस्री खाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक साथ होगा भागिशाली रंग गुलाबी होगा अब हम बात करते हैं व्रशवरासी की पिछले कुछ समय से आप जिस कारी को लेकर बहुत अधिक महनत कर रहे थे आज उससे संबंदित अपरत्याशित लाब होने वाला है घर के बड़े बुजुर्गों का प्रेम और आशिरवाद बना रहेगा किसी नजदी की संबंदी या रिस्तेदार वारा कोई शुव सूचना या अच्छा समाचार मिलने से घर में खोशियों का माहौल नर्वित होगा आपका मन भी बहुत अधिक प्रसन रहेगा किसी मित्र से संबंदित कोई पुराना मामला दोबारा उठ सकता है परन्तु उत्तेजित होने के बजाए शांति पूर्ण तरीके से व्यवार करना उचित रहेगा और व्यापयार में आपको एक नई जुम्मेदारी नया काम आगे बढ़ने का आउसर भी प्राप्त होगा व्याउसाई गतिविधियां पूर्वत रहेगी लेकिन आप जो भी काम करेंगे उसके आगे चलकर के बहुत अच्छे परिणाम आपको प्राप्त हो सकते ही उपाय के रूप में गनेश जी को गुड़ चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग के सरिया होगा अब हम बात करते हैं मितुन राशी की दिन भर व्यस्तिता बनी रहेगी महमान नवाजी तथा मोज मस्ती में भी कुछ समय आपका व्यतित होगा सूजबूच से लिए गए निर्णे आर्थिक रूप से आपको और अधिक मजबूत और सक्षम करेंगे काम को पूरा करने के प्रती उत्साह बना रहेगा किसी जर्वतमन मित्र की मदद करनी पड़ेगी परन्तु अपने बजट का ध्यान भी अवश्यर रखे भाई बहनों या सगे संबंदियों से लेकर छुटी मुटी बात को लेकर के वैचारिक मदभेत उत्पन हो सकते हैं बहतर होगा कि अधिक वाद विवाद में न पड़े करिक्षित्र में सभी नड़ने स्वयम ले किसी की मदद के बजाए आप स्वयम ही सभी कारियों को करने में सक्षम रहेंगे सरकारी नोकरी में किसी भी प्रकार के गेर कानूनी काम में रुची न ले अनिथा मुश्किल आपको पेदा हो सकती है और उपाई के रूप में गाई को रोटी और गुड़ खिलाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका हारा होगा अब हम बात करते हैं करकराशी की अपने संपरकों का दाइरा और अधिक विस्तरत करे आपके लिए यही फाइदेमन साबित होगा महत्वपूर्ण तथा अनुभवी व्यक्ति के साथ आपका समय वितित होगा इसके सकारात्मक परिनाम भी आपको प्राप्त होंगे घर में महमानों के आगमन से उस्सव भरा माहोल रहेगा अपरिचित लोगों से व्यभार करते समय अपने गतिविधियों को उनके समक्ष जाहिर न करे अन्यथा आपको नुपसान हो सकता है कभी-कभी स्वभाव में तनाव और चिर्चरापन आपको अपने लक्ष से भटका सकता है और उपाई के रूप में हनुबान जी के मंदिर में नारियल चड़ाना आपके लिए शुफल दाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक साथ होगा भागिशाली रंग आपका पीला होगा अब हम बात करते हैं सिंग रासी की आज अपने सपनों तथा महत्वा का अंक्षाओं को पूरा करने का दिन है अब जिस काम को भी करने की मन में ठान लेंगे उसे पूर्या करके ही दम लेंगे भाईयों के साथ चल रहा विवात समाप्त हो जाएगा तथा आपसी संबंद मधूर हो जाएंगे भाउकता में आकर कोई भे निरणे न करे तथा नकारत्मक प्रबत्ती के लोगों से दूरी बना करके आपको रखना चाहिए उपाई के रूप में पीपल के पेड के नीचे काले उड़त चड़ाना आपके लिए शुपलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक दो होगा भागिशाली रंग आपका औरेंज होगा अब हम बात करते हैं कन्याराशी की आज आप उत्सहा से परिपोर्न रहेंगे महमानों की आउभगत में समय आपका वेतीत होगा दो पहर के बाद अपरत्याशित लाप की इस्तिती बन रहें अचानक धानलाब होगा या कोई अच्छे संकेत आपको प्राप्त होंगे समय का भागिशाली आपकी सकरात्मक तथा संतुलित सोज द्वारा योजना बद्ध तरीके से कारी संपन्न हो जाएंगे परन्तु खर्च के मामले में जादा दर्या दिली न रखे किसी व्यक्ति से पैसे संबंदी लेंदेन करते समय वाद विवाद की इस्तिती उत्पन हो सकती है घर के किसी सदस्ति के स्वास्त संबंदी चंता आपको परिशान करेगी और उपाई के रूप में गणेश जी को बैसन से मनी मिठाई चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका नीला होगा अब हम बात करते हैं तुला राशी की आज किसी अंजान व्यक्ति से मुलाकात आपके लिए लाप प्रत सिद्ध होगी अगर कोई प्रापर्टी संबंदी मामला अटका हुआ है रुका हुआ है तो आज उससे संबंदित कोई कारी संपन हो सकता है इसलिए प्रयासरत रहे बच जोकि पैसा वापिस आना बहुत मुश्किल हो जाएगा किराइधारी संबंदी मामलों में कुछ वाद विवाद जैसे इस्तिती बन सकती है अगर व्यापार में किसी पार्टनर संबंदी कारी को करने का प्लान बना रहे हैं तो फाइदे मंद रहेगा इसलिए उस पर तुर भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं वर्ष्चिक रासी की अज प्रकृति आपको कोई बहतरीन मौका प्रदान करने वाली है अतह इस समय का भरपूर जो है उप्योग करे परिवारिक व्यवस्था को अनुशाषित बना कर रखने का आपका प्रया सफ पड़ोसियों से किसी बात को लेकर के विचारिक मदभेद की उस्तिती उत्पन हो सकती है बहतर होगा कि फाल्तु की बातों पर ध्यान न देकर अपने काम से मतलब रखे और उपाई के रूप में हनुवान जी के मंदिर में यदि आप कोई भी फॉल चड़ाएंगे तो देन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली रंग आपका गुलाबी होगा अब हम बात करते हैं धनूराशी की दिन की शिरुबात बहुत ही सकारत्मक विचारों से करे व्यक्तिगत तथा और्थिक पक्ष को मजबूत बनाने संबंद योजनाएं बनेगी दो पहर बाद आपको कोई महत्वपूर्ण उपलब्दी हासिल होने वाली है कोई सुब सूचना या अच्छा समाचार भी मिलने वाला है बच्चों के साथ बेटकर उनकी समस्याओं का समाधान करने में आपको खुशियां प्राप्त होगी और आत्पा का लाल होगा अब हम बात करते हैं मकर राशी की आज किसी दिर्ग कालिक लाब की योजना पर कारी शुरू हो सकता है पिछले कुछ समय से चली आ रही किसी चिंता का समाधान मिलने से मानसिक शांती आपको अनुभव होगी कामकाच तथा पारिवारिक जिम्मेदारियों के बीच ताल मेल बिठाना चुनूती रहेगी परन्तु आप सब कुछ सुनियोजित तरीके से कौर पाने में सक्षम रहेंगे और उपाई के रूप में हनुमान जी के मंदिर में काले तिल चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक दो कभी कभी आपका ध्यान कुछ गलत प्रबत्यों के और आकर्शित हो सकता है इसलिए ग्यान वर्दक तथा उत्तम साहित्य पढ़ने में अपना समय वितीत करें नया काम नई जिम्मेदारी मिलने के संकेत आपको मिल सकते हैं पुराने रुके हुए कारी आपके पूर्ण हो जाएंगे घर परिवर्तन संबंदी योजना बनेगी नोकरी बदलने के बारे में भी आप विचार कर सकते हैं और उपाई के रूप में भगवान विश्नुजी के मंदिर में केला चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक तीन होगा भ कोई ऐसा निर्ने लेंगे जो आपके लिए फाइद्यमन साबित होगा संतान पक्ष की तरफ से कोई चिंता दूर होने से घर में खुश्नुमा माहुल निर्मित होगा अपने क्रोधव जित पर नियंत्रन रखे इसका असर पारिवारिक व्यवस्ता पर पढ़ सकता है और उ को करने वाले उपाय तथा भाग गिशाली अंक और भाग गिशाली रंग हमने आपको बताए हैं हमारे इस ग्यानवर्धक वीडियो को अधिक से अधिक लोगों को शेयर करिएगा लाइक करिएगा कमेंड करिएगा और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब अभश कर लिजिए आपको और आपके पूरे परिवार को सादर जैसी कृष्ण सादर धन्यवाद